यशो मती मैया के नंद लाला जिल जी पाबा अभी गए भी ना कि जे अभी से उनकी प्रतीक्सा करने लगो है देख रही हो जिल जी हमें लगो कि नीलमणी हमारी प्रतीक्सा कर रहो है तू देखो नीलमणी हम आ गए आ गए तुमसा पालना उत्सब की कच्छो पड़ी भी है कि ना आप तो हो तो आप क्या ही बज़ जाये शोदा भावी फिर तो कभी देर ना होगी ना ना ऐसी भूल मत करना अच्छा जो तनिक समय मुझे मेरे लल्ला के साथ मिलतो है वो भी छिनलो समुझ से जिजजी आप चिनता मत कीजी ना हमारी और ना ही पालना उत्सब की तयारी की रोहीनी जिजजी ने कल ही सब कुछ समझा दियो था क्यों रोहीनी जिजजी तो बस चलो समभालो सब कुछ हाँ तुम सब जाओ और अबने अपने लल्ला को समालूंगे हाँ बहुत अच्छी सु तयार करूंगी तुझे हाँ अब ही आई तेरी मही अब ही आई मुझे भी एक विशेष तयारी करनी है आज विचित्र सा कर्शन है बरसाना में यहीं से प्रारंब करती हूँ आज का तांड़ ना ना बरसाना नहीं कोई और स्थान भी नहीं आज तो पूतना को यहीं आना होगा मेरे पास बड़ा गाओं है इतने सारे व्यक्ति है अनेक बालक मिलेंगे यहां किन्तु मैं तो नहीं मिलूंगा ना अरे मैं यहां प्रतीक्षा कर रहा हूँ और वो वहां जा रही है अब मुझे कुछ करना होगा आ काऊ तेरी मईया आ काऊ तेरी मईया oops ऐसा रोप निक्षरे गो मेरे लल्ला का सब देखते रा जाएंगे मुझे तो इस बात की जित्दा है मेया कि जिस रूप में पूतना का सामना करूंगा । आप ने मुझे उस रूप में देख लिया तो आपकी ममता से वंजित नहीं होना चाहता हूं मैं किन्तु पूतना को अब और अधिक आतंग भी फैलाने नहीं दे सकता हुट करें गल को बीत है हुट कुछ गल कुपी मोरो 指़ हुट एसी मधुर किलकारी की प्रक्रती भी खिलूठी कहीं ये ध्वनी विश्णू की तो नहीं यहीं तो चाहता था मैं कि तुम यहां आओ बस मेरे पालना उत्सव में विग्न मढ डालना पूतना मैया बहुत उत्साहित है आज अरे शीकर करो हाँ उसे वहां लगाओ और वो बहाँ तेयारी में कोई कमी ने रहे अरे यसे थोड़े नीचे लाना ना अब ऐसा मुकुट पहनाऊंगी कि सबकी आखे चौन्दी आ जाएंगी तेरा रूप देखके यहां तो कोई शिशू दिखाई नहीं दे रहा एक एक घर का विद्वन्स क्यों न करना पड़े आपने आहार को ठूंड के रहोंगी आज विद्वन्स नहीं होगा पूतना मैया ने अभी अभी क्या कहा लगता है तुम्हें सुनाई नहीं दिया बता लल्ला अच्छा लगो हां किना पता पता ओ हो हां बिल्कुल सही आभास हुआ था मुझे बिल्कुल सही आभास हुआ था मुझे यह विष्णू ही है पर मेरा लल्ला तो पूरा सजगो है मुख पे ऐसा तेज है कि इसके आगे किसी को कचुवर दिखाईना देगो मुख पे ऐसा तेज है कि इसके आगे किसी को कचुवर दिखाईना देगो ए्सेघए समय को खुछ सुना ने खुछ सुना लिए — प्टका झेस को खुछ आाााा सुना खुछ अभी आई ऐसे चौक यू गई पूतना मैं ही हूँ जिसे तुम कब से ढून रही थी तो तू है विष्णु अफ्तार सोयम को कंस का काल समझता है आज मैं बनूंगी तेरा काल मुर्ख शिशू इतनी सारी मिठाईयां कर देने में अधिक समय लगा तो हमारा मुख मीठा करके कृपा अपाना चाहते हो नंदराज मैं तो छोटे से गाउं का सीधा साधा ग्वाला हूं महराज धाजदानी के राजनीती के दाव पेच पहना समझता हूं बस अपनी प्रसनता आपके साथ साजा करो मुझे पुत्र हुआ जी वो भी इतने बरसों के बाद इसलिए कर्मकांड में व्यस्त हो गया कब हुआ तुम्हारे पुत्र का जण? कितने समय पहले? बस साथ दिन का हो गया हमाराज हमारा लल्ला उतना के लिए एक और नवजात शिशु तुम्हारी प्रसन्नता पर तो आकाश तूट पड़ेगा जब तुम्हारा पुत्र स्वर्क सिधारेगा वाह फिर तो मिठाई खाना आबश्यक है बदाई हो नंदराज, बदाई हो भाराज, आज लल्ला का पालना उत्सव मनाये जारो है अरे, तो तुम यहां क्या कर रहे हो जाओ जाओ, अपने पुत्र के उत्सव का अनंद लो तो क्या है ना अनंदराज जब भाग गया शुब सूचना दे तो उसको कोना नहीं चाहिए मुठ्ठी में मुठ्ठी में दबोच लेना चाहिए जाओ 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 समय से पहले ही कार्य हो गयो बस आप वसुदेव भाईया से मिलके सीग रही घर लोट चलूगा अत्यादेक स्वादेष्ट यही कहेगी पूतना भी जबो तुम्हारे शिशूको अरे शिगर चलो पालना उत्सव अरम ना हो जाए ने तो नील मनी को जुनाने का अउसर ना मिलेगो तो उसका पालना उत्सव है आज अब देख चलिए विश्णू तरी मईया के साथ कैसा चल करती हूँ मैं चलो ही चलो मेरा अध्यान अपनी ओर आकशिक करके बहुत बड़ी भूल कर दी है तोने तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा किन्तु मैं मैं तेरा अस्तित्व नश्ट कर दूगी होगो मेरा लनळा तैयार होगो मेरा लनळा तैयार कि अए खुँद आज अशलेशा नक्षत्र है पूतना, मृत्यू योग है, यदि अब भी तुमने गोकुल की सीमा में प्रवेश करने का दुस्साहस किया, तो परिणाम की उत्तरदाई तुम स्वयम होगी सत्य कहा तुने, मृत्यू योग ही है आज, तेरा देख, तेरी मृत्यू गोकुल में प्रवेश कर रही है, रोक सकता है, तो रोक के दिखा विनाश का लेविपरीट बुद्धी एक बार बुत्तन गोखुल में प्रवेश कर गई, तो वहाँ विधाश का तांडव होगा, प्रित्यू नाचेगी, और हम, हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे, कुछ कीजे स्वामे, संदेशा भिजवा ही अपने भाई को. तेवकी, महल के कोने कोने पर, कंच के कुप्चुरों की दृष्टी है, इस कक्ष से निकला कोई भी संदेश कहीं और पहुंचने से पहले, उसके कानों में पहुंचेगा, पर हमारा पुत्र, तेवकी, भाई, आप यहां, सब ठीक तो है, आप दोनों इतने बहबीत क्यों है, मैं तो मासे कर देने आयो हूं, पता चलो के बिटिया हुई है, और कंच ने आप दोनों को कारागार से मुक्त कर दियो है, तो मिलने और अधाई देने चले आयो, सच बात तो जे है के मैं भी एक सुपसमाचार सुनाने आयो, नारायन की कृपा से यह सोधा की गोध भर गई, लल्ला हुआ हमाया, क्या हुआ भाईया, भाभी, आप दोनों प्रसने ना है, नहीं, बहुत प्रसने हम, आपको बहुत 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 बढ़ाई, पुत्र को हिदय से लगाने का सुप नहीं ले सकता, किन्तु जिस ज्छाती ने उसे अपने से लगाया है, जिन पाहों ने उसे अपनी गोध में उठाया है, उनका सपाश तो गरी सकता हूँ, पुत्रस वस्त है ना, वो दूठ ठीक से पीता है ना, और भाबी जी उसे डकार दिलवाती है ना, नीट ठीक से होती है उसकी, पोजन, विश्राम, सब आवशक्ता के अनुसार कर रहा है ना, और भाबी जी से कहिएगा कि उसे केवल कोमल वस्तर ही पहना है, और उसके सूनी का गद्दा भी कोमल होना चाहिए, देवकी को रोकना होगा, अन्यथा अभी सारा भेद खुल जाएगा, एक चीज का विशेश ध्यान रखेगा, उसके नहाने का जल्ब सादिक करम नहीं होना चाहिए, और देवकी, साज तो ले लो, इतने सारे निर्देश, इतने सारे प्रशन, भाभी आप चिंता मना करो, हम हमाया लल्ला का भोध अच्छे से धान रखे, और यसोदा तो नम्ता में बावरी हो गई, छण बर के लिए भी नील मनी को स्वयम से दूर ना करती, रेदैसे लगा के रखती, आज लल्ला का पाल मुझे पूरो विस्वास है, कि यसोदा ने कोई कमी ना छोड़ी होगी, लल्ला को इतना अच्छे से सजाय होगा कि बस पूछो हमता, यदि हम भी वहां होते तो, अपने नेत्रों से देख पाते उसे, इतना सुंदर लग रहो होगो, उसके माथे का मोर मुकुट, जैसे उ और उसके नेत्र, मानो कमल के फूल, सांत, धीर गंभीर, किन्तु नटकटपन से भरे होगे, और रंग की तो आप पूछो ही मत, ऐसा लगता है जैसे तोपहर के कड़ी धूप के बाद, साम की सीतल मंद मंद बयार चल रही हूँ, आज जब लल्ला पालना उत्सव में सत सवर कर आएगो ना, तो सब के सब मंत्र मुग्ध हो जाएगे। आज जब लो भाई, मेरा लल्ला तो सजधच के आगो है, अब तुम सब बताओ, इसका पालना सजो की ना, बिल्कुल तैयार है जशोदा जी, देखो लल्ला के पियोग के लिए कितना ब्यार को ले। जब लल्ला, अराल सजोची अद्भूत बात तो जे है कि आपी की तरह यसोदा भी उसकी बहुत चिंता करती है। अज पालना उत्साव में भी तरह तरह के प्रस्न करेगी। जब तक सब कुछ जाच परख ना ले, तब तक वो लल्ला को पालने में ना लिटाएगी। कवाभी, कैसा लगो पालना? लल्ला का है पालना, जे ही बताएगो। कैसा लगो? लो जिद जी, लल्ला ने तो खाह कर देई। तो पालना उस अब आराम करें। रुको, पहले मुझे देख तो लेने दो, पालना ठीक तो है ना? है तो सुंदर, किन्तु सुरक्षर भी तो होनो चाहिए। जे फूल, जे आज के ही है ना? कीट पातंगे तो ना लगी इनमें। ना भावी, आज सवेरी मैंने और जानकी ने स्वयम तोड़े हैं। फिर उन्हें धोया, तब जाके सजाया है इनने। और जे मोरपंग, इनकी नुकीली सिरे, बीतर की ओर तो ना है। मेरा लल्ला को चुप गई तो। बाहर की और ही है जिजी, मैंने स्वयम लगाए है। और जे गद्दा और उनके बस्त्र, सब कोमल है न। हाँ, हाँ, जी जी, आपके सारे नीदेशों का ध्यान रखो है। अच्छा, अच्छा, और जे पाल न, जे सुरक्सित तो है न, भार उठा लेगो न, मेरे लल्ला का। जे क्या कर रही हो चाब? अरे मैं मैया हूँ, सदेव साबधान रहनों चाहिए। हाँ, नहीं तो। प्रिदय प्रसन्न हो गया भाया ये सब जानकर, बहुत प्रसंता हुए। भाया, रोहनी दीदी कैसी है? उनका पुत्र स्वस्तो है न? हाँ, भाइनन्द, रोहनी कैसी है? सब कुसलमंगल है, मेरी भावी और भातीजा, दोनों आपको बहुत स्मरण करते हैं। आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। नन भाई, मेरी ओ से शमा मांगीगा अपनी भावी से। उनसे कहना मैंने जो कुछ भी किया, उन्हें कंस के अत्याचारों से बचाने के लिए किया। वो समझती, आपकी परिस्तिती का आभास है उन्हें। लो, मैं तो भूली गए हूँ। भावी ने आपके लिए पेड़े और बिटिया के लिए वस्त्र भेजे। बिटिया काहा है? क्या हुआ? सब कुछ ठीक तो है ना? अकाशवानी में मेरे आठवे पुत्र का उलेग था। पर उसने मेरी गोच से मेरी पुत्री को चीन लिया। और… तो फिर नारायन के अफ़ार? वो कहा गए? वो… नारायन की लीला वो ही जाने। किंतु अब तक… अफ़तार की मित्यों ना कर पाने के कारण… कंच क्रोध में अपना मांसिक संतुलन खो बैड़ा है। उसने… उसने उतना नाम की अत्यन भयानक राक्षसी को… उन सभी बालकों की हत्या करने का आदेश दिया है। जिनका जनम… पिछले दस दिनों में हुआ है। भाई नंद… इसलिए आप… साफधान रहे हैं… यदि उसे पता चला… कि आपको पुत्र हुआ है… कि आपको पुत्र हुआ है… भी साथ दिन पहले… तो अनर्थ हो जाएगा… अब हुआ तुम्हारे उत्र काजा… कितने समय पहले… बस साथ दिन का होगे है हमाराज हमारालला… जाएगा… जाएगा… झाल प्रूप्ड़ जाएगा… जाएगा तुम्हार जाएगा… झाल